तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो vivo pro kabaddi league है, इसका भाई जो आज के दिन का पहला मैच और टूर्नामेंट का बानवेवां मैच जो कि खेला जाएगा तमिल थलाइवाज वर्सेस बंगाल वॉरियर्स के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट आपको देख लेना है और वीडियो का कोई भी पार्ट भाई आपको स्किप नहीं करना है, अदरवाइज भाई इसमें आपका ही लॉस रहेगा। लेकिन अगर आप वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखते हो तो इजीली आप इस मैच में काफ़ी शानदार प्रॉफिट कमाने वाले हो। तो वीडियो को मैं यही बोलूँगा कि एंड तक देखिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भाई, जो भी मेरी फाइनल टीम होगी, फाइनल अपडेट होगी, वो आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। वहीं अगर बात करें कल के मैचेज की, तो कल आपके भाई ने अल्ट्रा क्लीन स्वीप मैचेज आपको दिया है। ये दिल्ली वर्सेज हरियाणा के बीच में जो मैच था उसके रिजल्ट्स हैं आपके सामने। भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस कॉन्टेस्ट ज्वाइन किए थे, एक सिंगल कॉन्टेस्ट आ रहा था, ठीक है। उसके अलावा सारे के सारे अल्ट्रा क्लीन स्वीप थे। और ये तो तब था जब भाई हमारा वीसी इंजर्ड हो गया था, विशाल लाठर आधे मैच में, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए सिंगल कॉन्टेस्ट भी हमने नहीं आ रहा, सारे के सारे मैचेज अल्ट्रा क्लीन स्वीप हमारे रहे हैं, ठीक है। इसीलिए मैं बार बार आपको बोलता हूं कि वीडियो को एंड तक देखने के साथ साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। तो अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा। सर्च करके ज्वाइन मत कीजिएगा, सिर्फ डिस्क्रिप्शन वाले लिंक या कमेंट सेक्शन वाले लिंक से ही ज्वाइन करना है, क्योंकि सर्च करोगे कोई फेक चैनल सामने आएगा सेम मेरे नाम से मेरी डीपी के साथ, और उसी के ऊपर आप चले जाओगे, आप सोचोगे मेरा चैनल और आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यार, आप लोग है ना सपोर्ट करना बिल्कुल बंद कर चुके हो, वीडियो को लाइक एक भी नहीं आ रहे हैं, ठीक है। वीडियो को लाइक क्या कीजिए यार, क्योंकि आपका एक एक लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए और ज़्यादा मेहनत करने के लिए, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब चलिए भाई बात करते हैं मैच के बारे में। तो मैच की सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पर नोट डाउन कर रखी है। टाइमिंग की बात करें, शाम को सात बजकर तीस मिनट पर मैच खेला जाएगा। कौन इस मैच को जीत सकता है तो ये डिपेंड करेगा भाई दोनों टीम्स का डिफेंस कैसे खेलती है। अगर वैसे देखा जाए तो तमिल का डिफेंस थोड़ा सा स्टेबल लग रहा है, वहीं अगर बात करें बंगाल वॉरियर्स की तो भाई इनका डिफेंस अभी थोड़ा सा खिसका हुआ है, ठीक है। मतलब थोड़ा सा नीचे मोटिवेशन थोड़ा सा, या फिर मोटिवेशन मोटिवेशन तो गलत वर्ड हो गया भाई, आप बोल सकते हो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा डाउन है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पर भाई मैं थोड़ा सा फेवर करूंगा, सिक्सटी परसेंट मैं चांस दूंगा तमिल थलाइवाज को और फोर्टी परसेंट दूंगा बंगाल वॉरियर्स को। हालांकि भाई मैच टक्कर का रहेगा, ये चीज कंफर्म है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज टेलीग्राम के बारे में आपको बता ही चुका हूं, दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन आपको बताता हूं। उसके बाद स्टार्टिंग सेवन के बाद जो भाई मैं आपको बताने वाला हूं ना प्लेयर्स बैटल, वो मिस मत कीजिएगा, अदरवाइज आपका लॉस हो जाएगा। हिमांशु की बात करें तमिल थलाइवाज की तरफ से तो राइट लेफ्ट दोनों साइड से रेड करेंगे और आपके लिए ठीक ठाक पिक होने वाले हैं, और एक आधा टैकल भी हर मैच में ले लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही शानदार पिक यहाँ से हो जाएंगे।
ग्रैंड लीग में तो आपको जरूर से ट्राई करना है, स्मॉल लीग में फिर भी आप थोड़ा सा रिस्क लेकर ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, ठीक है। वहीं अगर बात करें भाई अजिंक्य पवार की, लेफ्ट साइड से रेड करेगा और सबसे बड़ी बात भाई इस बंदे की जो लगती है ना, ये बंदा भाई हमेशा टैकल में जाएगा, ठीक है। टैकल की बात करें तो यहाँ पर आप देखना लगभग लगभग हर मैच में एक आधा टैकल निकाल लेगा। यहाँ पर नहीं है भाई, जब इसकी परफॉर्मेंस आ रही थी ना जब देखना भाई टैकल यहाँ पर देखिए रेडिंग में कम पॉइंट लेके आया, टैकल में दो पॉइंट, दो टैकल के चालीस पॉइंट लेके आ गया। ये भाई इसकी ये इसकी सबसे बड़ी बात है, ठीक है। यहाँ पर भी एक टैकल है, हर मैच में आपको एक आधा एक आधा टैकल देखने को मिलेगा। यहाँ पर रेड पॉइंट्स है, ठीक है, लगभग लगभग हर मैच में भाई टैकल कर लेता है। यहाँ पर तीन टैकल बंदे ने किए थे, ठीक है, इसीलिए बोल रहा हूँ बहुत ही शानदार प्लेयर है, जरूर से आप इसे अपनी जीएल की टीम में ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्की रहेगा, ग्रैंड लीग में हंड्रेड परसेंट सेफ पिक रहेगा, ठीक है। वहीं अगर बात करें सेफ पिक नहीं मतलब भाई डिफरेंशियल पिक, वहीं अगर बात करें भाई इनके डिफेंस की तो एम अभिषेक डिफेंस से पहले भाई इनके मेन रेडर जो नरेंद्र खंडोला है, खंडोला या फिर नरेंद्र होशियार जो भी आप बोलना चाहो, वैसे नरेंद्र होशियार आपको दिखेगा ड्रीम इलेवन या बाकी फैंटेसी प्लेटफॉर्म पर। जो बाकी इसका नेम अनाउंस होता है ना जब ये रेड करने आता है तो वो होता है भाई नरेंद्र कंडोला। अब अगर बात करें भाई नरेंद्र कंडोला की, लगातार अच्छा कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए टैकल कर रहा है, इनके सारे रेडर्स ऐसे जो एक आधा एक आधा टैकल कर रहे हैं हर मैच में, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए नरेंद्र कंडोला लगातार सुपर टेन पे सुपर टेन लगातार जा रहा है, एक मैच बीच में खराब गया, उससे उसके अलावा भाई लगातार हर मैच में परफॉर्मेंस दी है, ठीक है। सीवीसी का अच्छा दावेदार रहेगा, जरूर से आप इसे अपनी टीम में रख सकते हो। अब अगर बात करें भाई यहाँ से जो एम अभिषेक है जो राइट कवर पर खेलेगा, इसके अलावा सागर की बात करें राइट कॉर्नर खेलेंगे। वही अगर बात करें साहिल गुलिया, ये भाई लेफ्ट कॉर्नर खेलेंगे और आज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं, ठीक है, तो जरूर से आप इसे ट्राई कीजिएगा। वहीं अगर बात करें भाई यहाँ से इनकी तरफ से तो भाई मोहित इनके लेफ्ट कवर पर आपको खेलते नजर आएंगे। अब नीचे अगर आप चलोगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा भाई बंगाल वॉरियर्स की स्टार्टिंग सेवन, तो वो भी एक बार देख लेते हैं। मनिंदर सिंह एक ऐसा प्लेयर जो अगर चलता है ना तो सामने वाली टीम कितना भी अच्छा खेल ले इनसे पार पाना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। लेकिन ये थोड़ा ये सीजन थोड़ा सा अप डाउन वाला रहा है, कभी बहुत अच्छे चले कभी बहुत फ्लॉप गए, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए अभी तो लास्ट के कुछ मैचेस से लगातार अच्छे चल रहे हैं, बीच में आप देखिए बीच बीच में एक एक दो दो तीन तीन मैच इनके खराब भी गए हैं, बट सीवीसी के बहुत शानदार पिक रहेंगे और आपके लिए हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में तो होने ही होने चाहिए। नीचे अगर बात करें श्रीकांत यादव सपोर्ट रेडर का रोल काफी अच्छा कर रहे हैं, ये भी भाई टैकल में जाते हैं, ये भी एक आधा टैकल ले आते हैं। दीपक निवास हुडा रेडिंग प्लस टैकल दोनों करेगा। और यहां से अगर बात करें तो एक राइट रेडर के साथ भाई दो लेफ्ट रेडर का बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। मेन रेडर राइट से रेड करेंगे और भाई यहां से इनके जो बैकअप रेडर है वो लेफ्ट से रेड करेंगे, तो यानी कि ऑलमोस्ट रेड पैरेलल हो जाएंगी। वहीं अगर बात करें लेफ्ट कवर की तो पी सतपाल या बालाजी डी, इन दोनों में से कोई एक खेलता नजर आएगा।
कोई एक खेलेगा, कोई एक सब्स्टिट्यूट लिस्ट में रहेगा, जो अच्छा खेलेगा उसको टीम जगह देगी। Vaibhav Garje right corner sorry right cover संभालेंगे। वही अगर बात करें शुभम शिंदे और शक्तिवेल आर की बात करें तो ये राइट कॉर्नर खेलेंगे। दोनों में से जो भी आपको राइट कॉर्नर पर दिखे उसी को आपको ट्राई करना ही करना है। क्यों करना है वो आपको आगे समझाऊंगा। गिरीश अर्रेक की बात करें, प्लेयर काफी अच्छा है, सीवीसी का दावेदार रहता है, लेकिन इस मैच में इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करेगा। अगर आप एक रिस्क टेकर प्लेयर हो स्मॉल लीग में थ्री मेंबर फोर मेंबर में, तो गिरीश अर्नेक को आज मैं रिकमेंड नहीं करूंगा अपने टीम में लेने को। बट भाई मेरे ऊपर आप <laughs> मतलब दबाव बना देते हो, बारह हज़ार चार सौ लोग हैं चैनल पर, तो मैं इतने सारे लोगों के साथ रिस्क नहीं ले सकता। मैं आपको पर्सनली बता रहा हूं, अगर कोई रिस्क टेकर है तो वो अपने दम पे रिस्क ले सकता है और ये रिस्क बहुत शानदार तरीके से कामयाब भी होगा। वो कैसे होगा और क्यों होगा आपको आगे समझाता हूं। अब बात करते हैं भाई प्लेयर्स बैटल, जहां पर मैं आपको ये सारी चीजें समझाऊंगा। तो यहां पर अगर बात करें तो जो तमिल थलाइवाज है ना, तीनों के तीनों रेडर मेनली लेफ्ट से रेड करेंगे, ठीक है। तो राइट रेडर यहाँ से बहुत कम रहेंगे, तो गिरीश के टैकल करने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा कम रहेंगे। तीनों के तीनों लेफ्ट रेडर है तो राइट कॉर्नर पर जाएंगे, जो खेलेंगे भाई शुभम शिंदे या शक्तिवेल आर, ज़्यादा चांस है शुभम शिंदे के। तो आज के मैच में शुभम शिंदे मस्ट पिक रहेगा, इवन वीसी भी आप इसे ट्राई कर सकते हो और ग्रैंड लीग में कैप्टनसी जरूर दीजिएगा, ठीक है। वहीं अगर बात करें भाई इनका सपोर्ट कौन करेगा, लेफ्ट कवर करेगा। लेफ्ट कवर पर पी सतपाल बालाजी डी जो भी खेले उसे ग्रैंड लीग में जरूर से ट्राई कीजिएगा। वैभव गर्जे की बात करें तो ये राइट कवर पर खेलेंगे और गिरीश हरनैक लेफ्ट कॉर्नर, तो इनका सपोर्ट ये मतलब ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से हिमांशु वीरेंद्र अगर खेलता है, हिमांशु वीरेंद्र, इनके पास भाई तीन हिमांशु है, ये है हिमांशु ऑलराउंडर वाला, अगर हिमांशु वीरेंद्र खेलता है रेडिंग वाला तो वो राइट से रेड करेगा। उस कंडीशन भाई यहाँ पर एक दो टैकल ले सकते हैं गिरीश हरनैक, बाकी ज़्यादा चांसेस आज इनके नहीं है। वहीं अगर बात करें यहाँ से बंगाल की तरफ से तो इनका जो मेन रेडर है यहाँ से भाई राइट रेडर मनिंदर सिंह, ये जाएगा भाई लेफ्ट कॉर्नर पर, वहां पर कौन मिलेगा, साहिल गुलिया, और इनका सपोर्ट कौन करेगा, एम अभिषेक। तो ये जो जोड़ी है ना भाई एम अभिषेक और साहिल गुलिया की, बहुत खतरनाक रहने वाली है। इनके बचे हुए दोनों रेडर जो इतनी अच्छी फॉर्म में भी नहीं है, ये जाएंगे इन फॉर्म डिफेंडर सागर के सामने और इनका सपोर्ट करेंगे मोहित। हालांकि मोहित एक कमजोर कड़ी है इनकी डिफेंस की जो अभी तक लगा है, बाकी साहिल सॉरी सागर यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर और बहुत एक्सपीरियंस्ड प्लेयर है, तो आपके लिए बहुत शानदार प्लेयर रहने वाले हैं, जरूर से आपको इन्हें अपनी टीम में ट्राई करना है। अब अगर बात करें भाई टीम की, तो टीम आपको बना के दिखा देता हूँ। यहाँ से मनिंदर सिंह, नरेंद्र होशियार दोनों हमारी टीम में रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा श्रीकांत यादव या फिर हिमांशु वीरेंद्र अगर खेलता है तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, बाकी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ से देखिए भाई मेरे हिसाब से बालाजी डी अगर स्टार्टिंग सेवन में रहते तो भाई इन्हें ट्राई करेंगे, अदरवाइज भाई यहाँ से दीपक निवास हुड्डा को ट्राई कर लेंगे। अब आ जाते हैं भाई मेन जो यहाँ से डिफेंडिंग सेक्शन है, ठीक है। यहाँ से भाई एम अभिषेक आज के मैच में बहुत शानदार पिक रहेगा, शुभम शिंदे आपके लिए बहुत शानदार पिक रहेगा, साहिल गुलिया को आप अपनी टीम में रखना, ठीक है। बट अब यहाँ से दिक्कत ये आ जाएगी, आपके क्रेडिट मैनेज नहीं होंगे और दिक्कत बैठ जाएगी बहुत खतरनाक वाली, ठीक है। वहीं अगर बात करें यहाँ पर देखिए, अगर सुरेंद्र नाडा खेल जाते हैं लेफ्ट कॉर्नर तो, तो फिर भाई क्रेडिट इशू आएगा ही नहीं और फिर हम ट्राई करेंगे भी नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। बाकी भाई मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि आप है ना दीपक निवास हुड्डा की जगह हिमांशु को ट्राई कीजिए और एम अभिषेक को ड्रॉप कीजिए और यहाँ से इन दोनों को ट्राई कर लीजिए। अब तेरह पॉइंट पाँच क्रेडिट में आप किसे ट्राई करोगे भाई, मैं क्या ही बताऊँ। यहाँ से आप मोहित को ट्राई कर सकते हो बट इतना अच्छा प्लेयर नहीं रहेगा, तो आप एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर दीपक निवास हुड्डा के साथ जा सकते हो, ठीक है। ये एक कॉम्बिनेशन मेरे को बनता हुआ दिख रहा है अभी के लिए। और शुभम शिंदे को मैं ट्राई करना चाहता हूँ बट क्रेडिट सॉरी गिरीश हरनायक को मैं ट्राई करना चाहता हूँ बट क्रेडिट इशू है तो कैसे ट्राई करें, अदरवाइज हिमांशु की जगह पर मैं ग्रीस को ट्राई कर लेता। बाकी जो भी मेरी फाइनल टीम होगी ना, साथ ही साथ ग्रैंड लीग की दो से तीन टीम मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। अभी के लिए अगर सीवीसी की बात करें तो भाई नरेंद्र होशियार और मनिंदर सिंह ये दोनों ही हमारे सीवीसी रहने वाले हैं, ठीक है। बाकी ग्रैंड लीग के सीवीसी की बात करें तो साहिल गुलिया, शुभम शिंदे ये दोनों आज आपके लिए बहुत शानदार पिक रहेंगे और यहाँ से सागर भी, क्योंकि सामने वाले टीम में दो, तो ये तीनों के तीनों डिफेंडर को सीवीसी जरूर से ट्राई कीजिएगा। टीम के अगर प्रीव्यू की बात करें तो वो आपके सामने, टीम को सेव कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो लाइक कर दीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले मतलब आप ताकि मेरे को भाई आगे जो वीडियो बनाऊं उनके लिए मोटिवेशन मिलता रहे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे आपको आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलता हूं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।